जय हिंद दोस्तों। दुश्मन देशों में खलबली मचाने आ गई सबसे खूंखार पनडुब्बी INS Vagsheer और भारत आएंगे ब्रिटिश PM Boris Johnson. वहीं भारत को मिली S-400 की दूसरी खेप। तो आइए जानते हैं इनके बारे में डिटेल में। दोस्तों, हिंदुस्तान के दुश्मनों की नींद उड़ाने के लिए देश की समुद्री सीमा को अभेद और अखंड रखने वाला अब तक की सबसे एडवांस सबमरीन में से एक INS Vagsheer Indian navy के जंगी बेड़े में जल्द शामिल होने वाला है। तो आइए जान लेते हैं कि इसे साइलेंट किलर क्यों कहा जाता है। दोस्तों, प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाई गई ये सबमरीन कलवरी क्लास की आखिरी सबमरीन है। ये कलवरी क्लास की डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है। इस सबमरीन की लंबाई करीब 221 फीट है और ये करीब 40 फीट ऊंची है। इस सबमरीन में 360 बैटरी सेल्स लगे हैं। मुंबई के मझगांव डॉक पर बनी इस सबमरीन का 40% से ज़्यादा हिस्सा आत्मनिर्भर भारत के तहत बनाया गया है और ये सबमरीन 20 अप्रैल को इंडियन नेवी में शामिल होगी। दुश्मनों को खाक करने के लिए इस सबमरीन में घातक हथियार लगे हैं। इस सबमरीन में 533 mm के 6 टॉर्पीडो ट्यूब्स हैं। किसी भी बड़े ऑपरेशन के दौरान ये साइलेंट किलर अपने साथ 18 टॉर्पीडोज या SM-39 anti-ship मिसाइलें ले जा सकती है और दुश्मनों की सबमरीन्स वॉरशिप्स को ध्वस्त करने के लिए समुद्र में माइंस बिछाने का सिस्टम भी वागशीर में मौजूद है और एक साथ करीब 30 माइंस INS Vagsheer बिछा सकती है। वहीं यूक्रेन के साथ चल रहे वॉर के बीच रूस ने भारत की मिलिट्री पावर में बड़ा इजाफा किया है। भारत को रूस से S-400 missile defence system की दूसरी खेप मिली है। मिसाइल defense सिस्टम की पहली खेप दिसंबर 2021 में भारत पहुंची थी। S-400 missile defence system की कुल 5 खेप की अक्टूबर 2023 तक डिलीवरी होनी है। इससे पाकिस्तान और चीन के साथ लगने वाली सीमाओं की सुरक्षा की जा सकेगी। भारत को रूस से मिसाइल defense सिस्टम की डिलीवरी तब हुई है जब यूक्रेन के साथ वॉर चल रहा है और भारत के इस वॉर को लेकर अपनाए गए रुख को लेकर सवाल भी उठाए गए हैं। S-400 को लेकर इस बात की भी अटकलें चल रही थी कि अमेरिका रूस से हथियार खरीदने पर काटसा के तहत कार्रवाई कर सकता है। हालांकि अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि अमेरिका ने अभी तक S-400 missile defence system की खरीद के लिए काटसा कानून के तहत भारत पर बैन लगाने या छूट देने पर कोई फैसला नहीं लिया है। दूसरी ओर भारत ने क्लियर कर दिया है कि वह प्रतिबंधों की चिंता किए बगैर अपनी सुरक्षा करेगा। वहीं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन इस महीने के आखिर में भारत के दौरे पर रहेंगे। इस यात्रा के दौरान दोनों पक्ष अपने संबंधों को और मजबूत करेंगे। जॉनसन अप्रैल के आखिरी हफ्ते में दिल्ली के दौरे पर आ सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन के बीच आखिरी मुलाकात पिछले साल नवंबर में ग्लासगो समिट के दौरान हुई थी। पिछले साल प्रधानमंत्री जॉनसन की भारत यात्रा 2 बार रद्द हुई थी। पहली बार जनवरी में जब उन्हें गणतंत्र दिवस प्रोग्राम में अतिथि के रूप में शामिल होना था। हालांकि उस वक्त देश में महामारी के संकट के चलते ये यात्रा संभव नहीं हो पाई। इसके बाद अप्रैल में भी महामारी संकट के कारण उनका दौरा रद्द हुआ था। G7 के अध्यक्ष होने के नाते ब्रिटेन ने प्रधानमंत्री मोदी को न्योता दिया था, लेकिन महामारी के चलते प्रधानमंत्री मोदी का यह दौरा नहीं हो सका।
वहीं केंद्र सरकार अगले हफ्ते की शुरुआत में Popular Front of India PFI पर बैन लगा सकती है। हालांकि ऑफिशियल तौर पर इसका ऐलान नहीं किया गया है। सोर्सेस के मुताबिक साल 2006 में गठित ये संगठन कई असामाजिक और राष्ट्र विरोधी एक्टिविटी में अपनी इन्वॉल्वमेंट के लिए जांच के दायरे में आ गया है। इसका राजनीतिक मोर्चा Social Democratic Party of India साल 2009 में अस्तित्व में आया और चुनाव लड़ा और गृह मंत्रालय के पास इस संगठन को गैरकानूनी घोषित करने के लिए पूरे सबूत हैं। अप्रैल 2021 में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि केंद्र की तरफ से PFI पर प्रतिबंध लगाने का प्रोसेस जारी है। वहीं इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाक अधिकृत कश्मीर में भी तगड़ा झटका लगा है। यहां प्रधानमंत्री अब्दुल कयूम नियाजी ने भी इस्तीफा दे दिया। नियाजी ने यह कदम पार्टी में अपने खिलाफ हुई बगावत के बाद उठाया है। दरअसल नियाजी के खिलाफ PTI के 25 विधायकों ने अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था। इसके बाद उन्होंने गुरुवार को राष्ट्रपति सुल्तान मोहम्मद चौधरी को अपना इस्तीफा भेज दिया। नियाजी ने अपने इस्तीफे में लिखा कि संविधान के अनुच्छेद 16(1) के तहत मैं प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देता हूं। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ बड़े defence update. इसके अलावा अगर आप भारतीय सेना से जुड़ी ऐसी और भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको हमारे दूसरे चैनल Defence Analysis में मिल जाएगी, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।